हेलो एवरीवन, अभी हम लोग Continuity and Differentiability में आगे की बात करेंगे। लेक्चर 2 है हमारा ये, अ, Continuity and Differentiability chapter का। तो इससे पहले तक हमने कर लिया था, हमने बोला था एग्जाम्पल 1 से नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो चलिए एग्जाम्पल 1 से शुरू करते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है check the continuity of the function f given by f x equal to two x plus three at x equal to one. हमारे पास फंक्शन जो है, हमारे पास एग्जाम्पल 1 में जो फंक्शन दे के रखा है एफ एक्स इक्वल टू, वो कितना दे के रखा है, टू एक्स प्लस थ्री। हमें चेक किस पे करना है, पॉइंट जो दे के रखा है वो दे के रखा है एक्स इक्वल टू वन। तो चलिए चेक करते हैं कि क्या ये फंक्शन जो है वो इस पे कंटिन्यूअस होगा कि नहीं होगा। तो पहला स्टेप हमने क्या बोला था कि आप फंक्शनल वैल्यू पता करो पहले, ठीक है। आ, ये फंक्शन जो है, फंक्शनल वैल्यू आप कैसे निकाल सकते हो जब उस पर डिफाइंड होगा। तो ये तो एक हमारे पास अगर ध्यान दो तो ये क्या है, एक पॉलिनोमियल फंक्शन है, लीनियर पॉलिनोमियल। ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। पॉलिनोमियल फंक्शन जो है ना वो x के हर एक वैल्यू के लिए डिफाइंड होता है, मतलब माइनस इन्फिनिटी से लेकर इन्फिनिटी तक। तो ये डिफाइंड तो है, तो यहाँ से निकाला हमने f of one. F of one देखा कितना जाएगा, two into one plus three equal to कितना, फाइव। ये फर्स्ट स्टेप हो गया हमारे पास, ठीक है। सेकंड स्टेप की बात करेंगे तो हम लोग क्या निकालेंगे, limit x tending to one f x, limit x tending to one f x हमें निकालना है, ठीक है। तो this will be limit x tending to one twice x plus three. यहाँ पे एल एच एल और आर एच एल निकालने की हमें ज़रूरत नहीं है। अगर आपने लिमिट के सारे क्वेश्चंस वगैरह, अ, एक्सरसाइज पूरा थ्री थर्टीन पॉइंट वन कर लिया है तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे हमें एल एच एल और आर एच एल निकालने की ज़रूरत पड़ती है और कहाँ पे नहीं पड़ती है। देखो एल एच एल और आर एच एल आप वहाँ पे निकालोगे जहाँ पे कि कोई फंक्शन, मतलब उस पॉइंट पे आपको L H L R H L निकालने की ज़रूरत पड़ेगी जिस पे फंक्शन हमारा not defined हो या फिर वहाँ पे अपना डेफिनेशन चेंज करता हो। तो यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, ना तो वहाँ पे not defined है और ना वहाँ पे अपना डेफिनेशन चेंज कर रहा है, तो आप डायरेक्टली निकाल सकते हो। और ये ऐसे भी पॉलिनोमियल है, पॉलिनोमियल में डायरेक्टली निकाल लेते हैं हम लोग। तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, फाइव आ जाएगा। तो क्या हमारा limit x tending to one f x जो है वो एफ ऑफ वन के बराबर है? तो हाँ बिल्कुल है, बराबर है हमारे पास। तो हम लोग कहेंगे कि function is continuous, function is continuous at point what, x equal to one. Function x equal to one पे क्या है, कंटिन्यूअस है। अगर आप चाहो तो इसका ग्राफ बना लो। किसका ग्राफ बनाना है हमें, f x equal to twice x plus one का। तो ट्वाइस एक्स प्लस वन का जब ग्राफ बनाओगे आप तो कैसा बनेगा, जब मतलब y equal to two x plus one का एक तरह से ग्राफ बनाना है हमें, तो एक्स का वैल्यू ज़ीरो ज़ीरो रखेंगे तो वाई का वैल्यू वन आ जाएगा, वाई का वैल्यू ज़ीरो रखोगे तो एक्स का वैल्यू माइनस हाफ आ जाएगा आपका, ठीक है। तो कुछ इस तरीके का ग्राफ बनेगा आपका। तो उसने किस पे पूछा है, वन पे पूछा है कि वन पे कंटिन्यूस होगा कि नहीं है। तो वन पे देखो, वन पे कैसा कोई ब्रेक हमें दिख नहीं रहा है, ठीक है। तो फंक्शन जो है वो कंटिन्यूस होगा हर एक जगह पे, आ, वन पे भी। उसने वन पे भी बात की है बस, तो हम वन पे बता के छोड़ देंगे। Examine whether the function f given by f x equal to x square is continuous at x equal to zero. Okay, example number two में हमारे पास जो फंक्शन दे के रखा है, अब की बार क्या है, f x equal to x square, और चेक किस पे करना है हमें, एक्स इक्वल टू ज़ीरो पे। तो अगेन पहले क्या करेंगे, एफ ऑफ जीरो निकाल लेते हैं, फंक्शनल वैल्यू निकाल लेते हैं। तो फंक्शनल वैल्यू हमारा कितना आ गया, जीरो आ गया, एक हो गया काम हमारे पास। दूसरा काम कि limit x tending to zero f of x निकालना है। अब ये क्या हो जाएगा हमारे पास, limit x tending to zero again x square, क्योंकि पॉलिनोमियल है तो डायरेक्टली हम लोग रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जीरो रखा तो जीरो का स्क्वायर यानी कितना, जीरो। तो थर्ड में हम लोग ऐसा कहेंगे कि since, since limit x tending to zero f x is equal to what, f of zero, f of zero के बराबर है हमारे पास, इसलिए हम लोग कहेंगे कि function, function is continuous, continuous at x equal to zero. Function जो है वो जीरो पे क्या है, कंटिन्यूअस है। चलिए अगले एग्जाम्पल पे आते हैं, एग्जाम्पल नंबर थ्री पे। Discuss the continuity of the function f x equal to mod x. Third example है आपके पास f x equal to modulus of x, और किस पे करना है हमें, एक्स इक्वल टू ज़ीरो पे। अच्छा, अगर ऊपर वाले का हम लोग ग्राफ बनाएं तो ऊपर वाले का ग्राफ कैसा बनेगा, ग्राफ जो है वो कुछ इस तरीके का बनेगा आपका, f x equal to x square का ग्राफ ये तरी-, इस तरीके का बनता है। तो आप देखो कि जीरो के आसपास में कोई ब्रेक है क्या, नहीं है, बिल्कुल नहीं है जीरो पे ब्रेक, ठीक है। तो फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस होगा हमारा। चलिए आते हैं अगले पे, function f x equal to modulus of x. तो अगर हम इसको रीडिफाइन करें तो इसका डेफिनेशन क्या होता है हमारे पास, इसका डेफिनेशन होता है एक्स किसके लिए, जब x greater than equal to zero हो, और कितना होता है, माइनस का एक्स होता है जब एक्स क्या हो आपका, निगेटिव हो। अब यहाँ पे ना आपको एल एच एल और आर एच एल निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। तो चलो पहले तो फंक्शनल वैल्यू निकाल लेते हैं कि एफ ऑफ जीरो क्या होगा। तो एफ ऑफ जीरो कितना होगा आपका, देखो जीरो के लिए डिफाइन कौन सा है, जीरो पे इक्वलिटी यहाँ पे लगा हुआ है ना, तो ये होगा आपका, यानी कि जीरो। एफ ऑफ जीरो पे यहाँ पे एक्स की जगह पे जीरो रख दोगे तो जीरो निकल के आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, अब निकालते हैं क्या, limit x tending to zero, limit x tending to zero f of x क्या होगा, ठीक है। अब यहाँ पे ना एल एच एल और आर एच एल की जरूरत पड़ेगी, एल एच एल और आर एच एल हमें दोनों निकालना पड़ेगा। रीज़न क्या है कि देखो जीरो पे अपना डेफिनेशन चेंज कर रहा है, ये जीरो से पहले कुछ जीरो से पहले कुछ और है, जीरो के बाद कुछ और है, तो जीरो पे डेफिनेशन चेंज कर रहा है, तो हमें क्या करना होगा, अलग अलग निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। तो निकालते हैं L H L at x equal to zero, तो that will be what, limit x tending to zero minus f x, ठीक है। ये किसके बराबर होगा हमारा, limit X tending to zero minus f x की जगह पे जीरो माइनस पे डेफिनेशन देखो, जीरो माइनस पे डेफिनेशन कितना है, माइनस का एक्स है हमारे पास, तो दिस माइनस एक्स। अब ये जीरो माइनस को टेंड कर रहा है, यानी कि ये जीरो को टेंड कर रहा है, तो कितना हो जाएगा, माइनस जीरो, या फिर कहो जीरो को टेंड करेगा, ठीक है। आर एच एल की बात करते हैं कि R H L at x equal to zero क्या होगा, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास limit x tending to zero plus f x, this will be equal to limit x tending to zero plus f x क्या है हमारे पास, जीरो प्लस के लिए, जीरो प्लस के लिए डेफिनेशन ये है, यानी कि जीरो से आगे के लिए कितना है, एक्स है, तो इसकी जगह पे एक्स रख देते हैं। तो अब एक्स अगर जीरो प्लस को टेंड कर रहा है तो ये वैल्यू भी जीरो प्लस को, यानी कि किसको टेंड करेगा, जीरो को टेंड करेगा। तो हमारा एल एच एल और आर एच एल बराबर आ गया, L H L L H L equal to R H L equal to कितना आ गया, जीरो आ गया हमारे पास। एल एच एल और आर एच एल जीरो के बराबर आ गया। तो हमारा जो फंक्शनल वैल्यू होगा वो हम कहेंगे कि ये भी किसके बराबर होगा, इसलिए limit x tending to zero f x जो होगा वो भी हमारा किसके बराबर हो जाएगा, जीरो के बराबर। तो अब हमारा एल एच एल और आर एच एल बराबर आ गया, मतलब फंक्शन, सॉरी ये लिमिटिंग वैल्यू हमने निकाल लिया, और ये हमने फंक्शनल वैल्यू निकाल के रखा था कि एफ ऑफ जीरो जो है वो जीरो है। तो हम लोग यहाँ से कह सकते हैं, सो, ऐसे इसको लिख देते हैं सिंस करके, since limit x tending to zero f x is equal to क्या, f of zero, f of zero, तो हमारे पास इसलिए f x is continuous, continuous at किस पे, एक्स इक्वल टू जीरो पे, एक्स इक्वल टू जीरो पे फंक्शन क्या होगा हमारा, कंटिन्यूअस होगा, ठीक है। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे, और अगला हमारे पास देख रहे, अच्छा इसका भी अगर ग्राफ बनाओ आप तो इसका ग्राफ कैसा बनेगा, मॉडुलस ऑफ एक्स का इस तरीके का ग्राफ बनेगा, ठीक है। तो आप देख सकते हो कि जीरो के आसपास में कोई ब्रेक इस पे नहीं है, तो फंक्शन जो होगा वो कंटिन्यूअस होगा। चलिए थ्री हो गया हमारा, फोर पे आते हैं। So that the function given by this is not continuous at x equal to zero. F x क्या है, x cube plus three, x cube plus three for x not equal to zero और one if x equal to zero. One है किसके लिए, अगर एक्स जो है हमारा वो जीरो है, ठीक है। ये हमारा डेफिनेशन है। अब हमें क्या करना है, जीरो पे पता करना है। तो पहले क्या करते हैं, पहले फंक्शनल वैल्यू पता करते हैं एफ ऑफ जीरो। तो एफ ऑफ जीरो पे देखो, जीरो पे डिफाइंड किया हुआ है अलग से, वैल्यू कितना है, वन है। ये काम हो गया हमारे पास। अगले काम की तरफ आते हैं और अगला काम होगा हमारे पास कि limit x tending to zero एफ एक्स निकालना। अब यहाँ पे ना डेफिनेशन जो है हमें आ, हमारा अलग अलग हो जाएगा। अगर मान लेते हैं कि हम इस फंक्शन को, इसी फंक्शन को रीडिफाइन अगर करना चाहते हैं तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि देखो एक्स निगेटिव के लिए भी हमारा जो फंक्शन होगा वो क्या होगा, एक्स क्यूब प्लस थ्री होगा, एक्स क्यूब प्लस थ्री होगा। एक्स इक्वल टू ज़ीरो के लिए तो हमारे पास वन है ही, ठीक है, और एक्स ग्रेटर देन जीरो के लिए भी क्या होगा हमारे पास, एक्स क्यूब प्लस थ्री ही होगा। रीज़न क्या देखो कि x not equal to zero बोला ना, एक्स इक्वल टू जीरो के लिए तो अलग दे ही दिया, तो नॉट इक्वल टू जीरो में कौन सा आएगा, less than zero and greater than zero. तो हमने क्या किया, उन दोनों के लिए ही एक्स क्यूब प्लस थ्री है, तो यहाँ पे और यहाँ पे लिख दिया हमने। अब यहाँ पे देखो कि जब एल एच एल निकालेंगे हम लोग, एल एच एल निकाले तो एल एच एल क्या होगा आपका, limit x tending to zero minus f x. तो जीरो माइनस के लिए आपका डेफिनेशन कौन सा होगा, जीरो माइनस के लिए एक्स क्यूब प्लस थ्री, तो this will be equal to limit x tending to zero minus x cube plus three, तो वैल्यू कितना आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा, ठीक है। आर एच एल की बात करते हैं तो आर एच एल क्या होगा, limit x tending to zero plus f x, zero plus f x, तो जीरो प्लस पे कितना डेफिनेशन होगा हमारे पास, वही एक्स क्यूब प्लस थ्री, तो this will be equal to limit x tending to zero plus कितना, एक्स क्यूब प्लस कितना, थ्री। तो अब अगर जीरो को टेंड कर रहा है तो ये हमारे पास किसको टेंड करेगा अगेन, ये वैल्यू भी किसको टेंड करेगा, थ्री को। तो हमारे पास एल एच एल और आर एच एल दोनों बराबर आ गया, तो हम लोग का लिमिटिंग वैल्यू जो होगा, यानी कि limit x tending to zero जो होगा एफ एक्स, वो किसके बराबर हो जाएगा, थ्री के बराबर। अब यहाँ पे ये आप देखो कि ये तो हमारा लिमिटिंग वैल्यू हो गया, और यहाँ पे ये जो दे के आया था वो फंक्शनल वैल्यू था, किस पे, जीरो पे। तो क्या हमारा, तो हम लोग ऐसे कहेंगे कि since limit x tending to zero f x is not equal to f of zero, क्योंकि यहाँ पे तो थ्री है, लिमिटिंग वैल्यू तो थ्री आया है, बट फंक्शनल वैल्यू कितना आया है हमारे पास, वन आया है। तो हमने जो तीन पॉइंट्स बताए थे वो पहला वाला ठीक है कि एफ जीरो डिफाइंड है और वो वन के बराबर है, दूसरा लिमिट भी एग्जिस्ट करता है और वो थ्री के बराबर है, लेकिन थर्ड पॉइंट जो था हमारे पास कि ये दोनों बराबर होना चाहिए, वो यहाँ पे नहीं है हमारे पास, इसलिए फंक्शन हम लोग कहेंगे कि function is not continuous, not continuous किस पे, at x equal to zero, zero पे फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस नहीं होगा। ओके, चलिए आते हैं अगले पॉइंट पे, मतलब अगले क्वेश्चन पे। और अगला क्वेश्चन हमारे पास question number five, check the points where the constant function f x equal to k is continuous. ठीक है, एफ एक्स इक्वल टू क्या दे के रखा है, के। क्या बोला है, check the points where the constant function. देखो कांस्टेंट फंक्शन को अगर आप ग्राफिकली देखो, इसको ग्राफिकली हम ज़्यादा अच्छे से बता सकते हैं। ये देखो ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया। अब एफ एक्स इक्वल टू के हुआ तो के का वैल्यू मान लेते हैं कुछ भी रखा, थ्री रखा, तो थ्री क्या होगा, ऐसे एक हॉरिजॉन्टल लाइन होगा आपका। अब ये अगर हॉरिजॉन्टल लाइन हुआ तो आप किसी भी पॉइंट पे चेक करो, मान लेते हैं टू पे चेक करो तो टू माइनस पे भी आपका थ्री ही आएगा, टू प्लस पे भी आपका थ्री ही आएगा। अगर कांस्टेंट फंक्शन है f x equal to three, f x equal to three दिया हुआ है तो एफ ऑफ टू पे निकालोगे तो भी वो थ्री ही आएगा, एफ ऑफ टू माइनस पे निकालोगे, टू से थोड़ा सा छोटा वैल्यू दोगे तो भी थ्री ही आएगा, एफ ऑफ टू प्लस निकालोगे तो भी आपका वैल्यू कितना आएगा, थ्री ही आएगा। सारे पे तो थ्री ही आएगा ना हमारा, क्योंकि ये एक, एक तरह से फंक्शन वाला हमने क्या बताया था मशीन, कि ये एक ऐसा मशीन है कि जिसमें कुछ भी डालो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, वो थ्री बाहर निकाल के दे देगा, थ्री बाहर बाहर के निकाल के देगा। Ten to the power hundred भी डाल दो, इतना थाउजेंड डाल दो तो भी उसको कोई मतलब नहीं है, वो क्या बाहर निकाल के देगा, थ्री ही निकाल के देगा। तो मान लेते हैं कि कोई भी पॉइंट हमें चेक करना है कि उस पॉइंट पे कंटिन्यूस हो गया, रैंडमली कोई भी पॉइंट कि एफ ऑफ सी पे क्या होगा, तो एफ ऑफ सी पे थ्री दे देगा, एफ ऑफ सी प्लस पे कितना देगा, सी प्लस पे कितना देगा, थ्री ही देगा, एफ ऑफ सी माइनस पे कितना देगा, थ्री ही देगा। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि limit x tending to c f of x जो होगा वो हमारे पास कितना होगा, एफ ऑफ सी के बराबर हो जाएगा। Limit x tending to c f x जो होगा वो सीधे सीधे एफ सी के बराबर हो जाएगा। तो फंक्शन क्या होगा हमारे पास, कंटिन्यूअस होगा। या फिर हम लोग ग्राफिकली देख सकते हैं कि इस ग्राफ पे कहीं कोई ब्रेक नहीं होगा, तो इसलिए फंक्शन जो होगा हमारा कंटिन्यूअस होगा। चलिए आते हैं अगले एग्जाम्पल पे, देखते हैं। Prove that the identity function on the real number given by f x equal to x. Again देखो क्या है हमारे पास, आइडेंटिटी फंक्शन है, तो आइडेंटिटी फंक्शन क्या होगा, f x equal to x. तो ये बोल रहा है कि हर जगह कंटिन्यूअस है। तो अगर इसका ग्राफ देखो तो ग्राफ से तो आप सीधे सीधे बता सकते हो, this one is x, this one is y. तो आप कहीं भी देखो कि ग्राफ जो है वो वाई इक्वल टू एक्स का ग्राफ हमारे पास यही होता है, ये वाई इक्वल टू एक्स है, ठीक है। तो ये कहीं भी मतलब हर जगह कंटिन्यूअस है, कहीं भी डिसकंटिन्यूअस नहीं है हमारे पास किसी भी पॉइंट पे। और अगर मान लेते हैं कि हमें चेक करना है किसी भी पॉइंट सी पे, at x equal to c पे हमें चेक करना है कि at x equal to c पे क्या होगा, तो एफ ऑफ सी कितना होगा आपका, सी हो जाएगा, ठीक है। और सिंस फंक्शन जो है वो अगर मान लेते हैं कि एल एच एल आप निकालो कि एल एच एल क्या होगा, तो आप ऐसे निकालोगे कि लिमिट एक्स से tending to c minus f x क्या होगा, तो ये आपका क्या है, कांस्टेंट फंक्शन है, तो किसको टेंड करेगा, सी माइनस को टेंड करेगा, या फिर कहते हैं मतलब सी माइनस को टेंड कर रहा है या फिर सी प्लस को टेंड करता है, तो हम लोग क्या कहते हैं कि सी को टेंड कर रहा है, मतलब टू से थोड़ा छोटा है ऐसा नंबर आ रहा है one point nine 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 इस तरीके से नंबर आता है, तो हम लोग क्या कहते हैं कि टू को टेंड कर रहा है, ठीक है।
वैसे ही आर एच एल निकालेंगे, आर एच एल निकालेंगे तो हम लोग ऐसे कहेंगे कि limit x tending to c plus f x जो है वो हमारे पास क्या है, अगेन सी आएगा। तो यहाँ से दोनों, तो एक्चुअली यहाँ पे हमें ये दोनों निकालने की ज़रूरत भी नहीं थी, हम लोग ऐसे ही डायरेक्टली कह सकते हैं कि limit x tending to c f x जो होगा, एफ एक्स जो होगा हमारे पास वो कितना आ जाएगा, सी आ जाएगा। और ये किसके बराबर है हमारे पास, एफ ऑफ सी के बराबर है। क्यों होगा हमारे पास ये लिमिटिंग वैल्यू वाला, क्योंकि ये अगेन क्या है आपका, एक पॉलिनोमियल है, ये भी तो एक पॉलिनोमियल ही है ना, लीनियर पॉलिनोमियल। अगर पॉलिनोमियल का डेफिनेशन पता है और हमने लिमिट वाले में किया था कि कोई भी पॉलिनोमियल जो होता है किसी भी पॉइंट पे आपको निकालना हुआ, ठीक है। जैसे मान लेते हैं कि आपको एक फंक्शन दे दिया गया, फंक्शन दे दिया गया आपको x cube minus eight x square plus three x इस पे ये एक फंक्शन दे दिया गया और पूछा कि limit x tending to two f x क्या होगा। तो बस क्या करना क्या है, इसको डायरेक्टली उठा के यहाँ पे रख दो, तो टू का cube minus eight into four और प्लस थ्री इंटू टू, यहाँ से जो भी वैल्यू आएगा वो आपका क्या हो जाएगा, लिमिटिंग वैल्यू हो जाएगा। एम यहाँ पे एल एच एल और आर एच एल निकालने की जरूरत नहीं है, आपको दोनों जो होगा वो बराबर ही मिलेगा। ओके, तो वही है, the function is clearly defined for every point f c is equal to c and limit x tending to c f x equal to limit x tending to c x equal to c, तो दोनों बराबर है हमारे पास। ओके, चलिए आते हैं डेफिनेशन टू पे, और डेफिनेशन टू है हमारा, हमने बोला था ना कि दो तरीके के हम लोग Continuity पढ़ेंगे, एक तो हम लोग पॉइंट पे पढ़ेंगे और दूसरा इंटरवल में। तो Continuity एंड इन इंटरवल अभी उसी की बात कर रहे हैं, Continuity इन एन इंटरवल, किसी इंटरवल में फंक्शन जो है वो कंटिन्यूअस होगा कि नहीं होगा उसकी बात करते हैं। तो देखो दो तरीके के हमें इंटरवल देखने को मिलेंगे, दो तरीके के इंटरवल देखने को मिलेंगे, एक तो ओपन इंटरवल होगा और दूसरा क्या होगा हमारे पास, क्लोज्ड इंटरवल। इन दोनों में फ़र्क I think सबको पता होगा कि यहाँ पे क्या होता है, ना तो ए इंक्लूडेड है, neither, neither a is included, a is included, included nor b, ना तो ए इंक्लूडेड है ना बी इंक्लूडेड है हमारे पास, और इसके बीच के जितने सारे नंबर्स हैं वो सारे के सारे आएँगे हमारे पास। यहाँ पे both a and b are included, मतलब उसके बीच के नंबर्स तो हैं ही, उसके साथ साथ ए और बी भी इंक्लूडेड है। जैसे देखो मान लेते हैं कि एक ग्राफ हमने ऐसे बनाया, ये ए है हमारे पास और ये बी है, तो इस तरीके से अगर ए और बी आपका इंक्लूडेड नहीं है तो ऐसा होगा इसका मतलब कि ग्राफ जो होगा ना वो कुछ इस तरीके का होगा, इस तरीके का होगा आपका ये। इसकी बात की जाए तो अगर ये ए है और ये बी है तो इस पे अगर ग्राफ मान ले बना, बनाते हैं हम कोई, तो आपका बी पॉइंट जो होगा वो भी इंक्लूडेड होगा और ए पॉइंट जो होगा वो भी इंक्लूडेड होगा, यानी कि फील्ड सर्कल होगा। अगर हॉलो सर्कल है इसका मतलब कि उस पॉइंट पे फंक्शन जो है वो डिफाइंड नहीं है। तो अब बात आती है कि आ, कोई भी फंक्शन एक इंटरवल में डिफाइंड कब होगा, इस इंटरवल में डिफाइंड कब होगा, इस इंटरवल सॉरी डिफाइंड नहीं, कंटिन्यूअस कब होगा हमारे पास।
तो देखो यहाँ पे एंड पॉइंट्स की तो एंड पॉइंट पे तो डेफिनेटली कंटिन्यूअस नहीं, नहीं होगा क्योंकि एंड पॉइंट पे डिफाइंड नहीं है। तो बात आती है उसके बीच के पॉइंट की, ए और बी के बीच के जितने सारे पॉइंट्स हैं उन सब की बात आती है। तो अगर if, if f x is continuous, continuous for, for every, for every, इसको यही बोलते हैं for every x belonging to A to B, A to B, for every, ऐसे लिख देते हैं, रुक जाओ, continuous for every c belonging to A to B, मतलब कि एक ऐसा पॉइंट है जो कि सी, जो कि ए और बी के बीच में बिलोंग कर रहा है और एफ एक्स जो है वैसे सारे सी पे कंटिन्यूअस है, then, then it is said to be continuous, it is said to be continuous in interval, in interval A to B. ठीक है, देखो बात बताते हैं इसको कि ये इसका मतलब क्या हुआ। मतलब ये हुआ कि अगर इस इंटरवल की बात कर रहा है ना कि इस इंटरवल में कंटिन्यूअस है कि नहीं है, तो इस इंटरवल के हर एक पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए। इस इंटरवल के हर एक पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूअस होना चाहिए। अगर इस इंटरवल के हर एक पॉइंट पे फंक्शन कंटिन्यूअस है तो हम लोग कहेंगे कि हाँ ये फंक्शन जो है इस इंटरवल ए टू बी में कंटिन्यूअस है। ठीक है, अभी हम लोगों ने किसकी बात की, ओपन इंटरवल वाले की बात की कि इस इंटरवल में, जैसे हमने पॉइंट पे बात की थी कि पॉइंट पे हमने Continuity देखा था कि पॉइंट पे हम लोग Continuity कैसे चेक करते हैं, लेकिन अगर आपके इंटरवल में हुआ तो इंटरवल में क्या करना पड़ेगा आपको कि हर एक पॉइंट पे हमें देखना पड़ेगा कि ये फंक्शन इसके बीच के हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस है कि नहीं है। अब ये देखो प्रॉब्लम यहाँ पे ये आएगा कि अगर मान लेते हैं कि हम कोई भी इंटरवल ले लेते हैं, जैसे मान लेते हैं कि कोई फंक्शन दिया और पूछा, कोई एक फंक्शन दे दिया एफ एक्स और पूछा कि इस इंटरवल में बताओ कि इस इंटरवल टू टू फाइव में कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो अभी हमने जो बोला है कि इसके हर एक पॉइंट पे कंटिन्यूअस होना चाहिए, तो अगर हम हर एक पॉइंट पे Continuity चेक करने बैठ गए तब तो मतलब कि पूरी ज़िंदगी मतलब दांत बाप दादा और हमारा और हमारे आगे तीन चार पुश्तों का निकल जाएगा, लेकिन फिर भी हम सारे पॉइंट्स पे नहीं निकाल पाएँगे क्योंकि इनके बीच में कितने पॉइंट्स हैं हमारे पास, इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं हमारे पास, इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं। ठीक है, यहाँ पे हमारे पास कितने पॉइंट्स हैं, इनफाइनाइट पॉइंट्स हैं, तो हम लोग सब पे तो चेक ही नहीं कर सकते हैं। तो चेक कैसे करेंगे फिर, तो हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं कि check only at, only at doubtful points, Only at doubtful points. जहाँ पे डाउट हो ना वहाँ पे चेक करेंगे। और आपको ये डाउटफुल पॉइंट्स कैसे निकालोगे वो आपको धीरे धीरे क्वेश्चंस करते हुए समझ में आ जाएगा। जब आप पूरा एक्सरसाइज वगैरह हम आपको करा देंगे, इवन पूरा एग्जांपल्स जब हम लोग करेंगे ना, तो आपको समझ में आ जाएगा कि आखिर डाउटफुल पॉइंट्स जो होगा, हम किस डाउटफुल पॉइंट की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ डाउटफुल पॉइंट्स पे चेक करेंगे, ऐसा नहीं है कि सारे ही पॉइंट्स पे चेक कर लिया। ठीक है, डाउटफुल पॉइंट्स में जैसे आपको लगे कि आ, आपको लगे कि function is changing its definition, where function changes its definition, ये सबसे बड़ा पॉइंट होगा आपका। Where where function changes its definition, definition जहाँ पे चेंज करेगा ना उस पर चेक करेंगे हम लोग। जैसे मान लेते हैं कि अब यही एक, चलिए यही मान लेते हैं कि ये एक एग्जाम्पल थ्री देता, तो इसने तो सिर्फ एक पॉइंट पे पूछा था ना। अब ये पूछता कि मान लेते हैं कि माइनस टू से लेके और टू तक में बताओ कि माइनस टू से लेके टू तक के इंटरवल में ये फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो हम सारे पॉइंट्स पे थोड़ी चेक करेंगे। हम लोग चेक कहाँ पे करेंगे, जहाँ पे कि डाउट होगा हमें। और डाउट कहाँ पे होगा, यहाँ पे जीरो पे। रीज़न जीरो पे डाउट होने का, क्योंकि जीरो पे फंक्शन अपना डेफिनेशन चेंज कर रहा है। तो डाउट है, ऐसा जरूरी नहीं है कि वहाँ पे भी डिसकंटिन्यूअस हो, हो सकता है कि वहाँ पे भी कंटिन्यूअस हो, लेकिन वो डाउट होगा, डाउट होगा। ठीक है कि हाँ, मतलब हम लोग ऐसे होता है ना, रियल लाइफ में भी होता है कि किसी चीज़ पे डाउट होता है, लेकिन ज़रूरी थोड़ी है कि वो सही है, हम जो डाउट कर रहे थे वो सही है। सेम यहाँ पे भी है हमारे पास कि डाउटफुल पॉइंट्स पे हम लोग चेक करेंगे कि वहाँ पे कंटिन्यूअस है कि नहीं है। वहाँ पे कंटिन्यूअस भी हो सकता है और डिसकंटिन्यूअस भी हो सकता है, तो वो हमें चेक करने की ज़रूरत पड़ेगी बस। तो सिर्फ डाउटफुल पॉइंट्स पे हम लोग चेक करेंगे, ना कि पूरे इंटरवल में। अच्छा, आ, ये तो हमने ओपन वाले की बात की, अब एंड वाले की भी बात कर लेते हैं कि एंड पॉइंट्स पे मतलब इस तरीके से दिया हो कि अगर आपका इंटरवल जो है वो इस तरीके से दिया हो, वो क्लोज्ड वाला दिया हुआ है कि ए से बी, इसमें कैसे चेक करोगे आप, इसमें कैसे चेक करोगे, तो आपको एंड पॉइंट्स पे भी चेक करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसकी बात करते हैं कि a function a function is said to be continuous, said to be continuous in in interval, closed interval a to b, if if it is continuous continuous for every c belonging to a to b। मतलब ऊपर वाला तो होना ही चाहिए, यानी कि इसके बीच के जितने सारे पॉइंट्स हैं उस पर तो कंटिन्यूअस होना चाहिए, and and at end points, and at end points. अब यहाँ पे ना एंड पॉइंट्स की बातें करते हैं हम लोग, क्योंकि ये वाले बातें तो हम लोग पिछले वाले में भी कर चुके हैं। अब एंड पॉइंट की बात करते हैं कि आप ए पे और कैसे चेक करोगे। तो ये देखो, जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास ग्राफ जो है वो कुछ इस तरीके का बना हुआ है। This one is point A, this one is point A, this one is point B. ठीक है, अब हमें क्या करना है, ए पे चेक करना है। तो ए पे चेक करने के लिए देखो एफ ऑफ ए तो डिफाइंड है, ये तो आप देखते ही कह दोगे कि एफ ऑफ ए जो है वो डिफाइंड है, f of a is defined.
ठीक है। दूसरा आते हैं कि क्या लिमिट x से tending to a f x जो होगा उसका क्या होगा, limit x tending to a f x जो होगा उसका क्या होगा, क्योंकि आप ये देखो कि यहाँ पे ये वाले पार्ट पे तो आपका एल एच एस डिफाइंड ही नहीं होगा। अगर मान लेते हैं कि आप ये कहते हो कि एल एच एल निकालते हैं यहाँ पे किस पे, एक्सटेंडिंग टू ए पे, तो क्या करोगे, limit x tending to a minus f x निकालोगे। बट प्रॉब्लम देखो क्या है कि ये फंक्शन ही ए से बी के बीच में बस डिफाइंड है, ए से पहले तो है ही नहीं, तो इसका कोई सेंस बनता है क्या, नहीं, ठीक है। This doesn't make sense, this doesn't make sense, ये सेंस नहीं करता है। रीजन क्या है आपका, since, since a minus is not in domain, is not in domain, domain, ठीक है। तो यहाँ पे फिर चेक कैसे करेंगे, कैसे पता करेंगे कि इस पॉइंट पे कंटिन्यूअस है कि नहीं है, तो देखो ध्यान रखोगे कि यहाँ पे सिर्फ हम लोग क्या करेंगे, इसका आर एच एल निकालेंगे, इस ए पॉइंट पे सिर्फ आर एच एल निकालेंगे, यानी कि limit x tending to a plus f x निकालेंगे। Limit x tending to a नहीं निकाल रहे हैं अब हम लोग, limit x tending to a plus निकाल रहे हैं, मतलब राइट हैंड साइड वाला लिमिट निकाल रहे हैं बस, लेफ्ट हैंड साइड वाला तो डिफाइन ही नहीं है। और हम लोग कहेंगे यहाँ पे स्टार बना के ध्यान रखने वाली बात है कि f x will be said to be continuous, will be said to be continuous at x equal to a, a point की बात कर रहे हैं, at x equal to a, if, if limit x tending to a plus f x जो है वो हमारे पास एफ ऑफ ए के बराबर आ जाए, ये ठीक है। मतलब ये है कि सब में हम लोग क्या कर रहे थे अभी तक, क्या कर रहे थे कि लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों बराबर होना चाहिए और वो फंक्शनल वैल्यू के बराबर होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे देखो ध्यान रखोगे कि एंड पॉइंट के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट मतलब ए पॉइंट के लिए लेफ्ट हैंड लिमिट तो डिफाइंड ही नहीं है, तो यहाँ पे हम लोग डिफाइन सिर्फ किसको करते हैं, आर एच एल को। और अगर वो हमारे पास फंक्शनल वैल्यू के बराबर आ गया then हम लोग कहते हैं क्या कि, अ, फंक्शन जो है वो ए पे कंटिन्यूअस है। देखो इससे पहले इसके बीच की तो बात कर चुके हैं, इसके बीच, बीच की तो बात हम लोग यहाँ पे कर चुके हैं और इसके बारे में हम लोग पिछले वाले में बात कर चुके हैं। हम लोग बात कर रहे हैं सिर्फ एंड पॉइंट्स पे। अब सेम आता है आपका किसके लिए, बी के लिए। देखो यहाँ पे तो ए प्लस आपका है, यहाँ पे बी माइनस, तो अब बी की बात करते हैं, ठीक है, at x equal to b, b की क्या होगा हमारे पास, बी के बारे में क्या होगा, तो f of b is defined, वो तो दिख रहा है कि f of b is defined है क्योंकि वहाँ पे हॉल, अ, फील्ड सर्कल बना हुआ है हमारे पास, तो एफ ऑफ ए जो है वो तो डिफाइंड है आपका। अब बात आती है कि limit x tending to b f x क्या होगा फिर, तो अगेन यहाँ से दो पॉइंट्स हम लोग लिमिट निकालने के लिए क्या करते हैं, एल एच एल और आर एच एल देखेंगे, एल एच एल और आर एच एल देखेंगे। तो देखो आप एल एच एल निकालोगे इसका मतलब क्या होगा, limit x tending to b minus f x, ठीक है, और यहाँ पे आपका आर एच एल क्या होगा, limit x tending to b plus f x. अब फिर से यहाँ पे देखो कि क्या बी प्लस है क्या आपके पास, क्योंकि ये फंक्शन तो बी तक है, तो बी प्लस तो आपका इधर आएगा, बी प्लस तो इधर आएगा, जो कि है नहीं, अवेलेबल ही नहीं है हमारे पास, क्योंकि फंक्शन ही डिफ-, डिफाइन हमें किया गया है ए से बी तक में, उसको बाउंड कर दिया गया, उसके जो डोमेन है उसको बाउंड कर दिया गया है ए से बी के बीच में, तो बी प्लस कोई पॉइंट तो होगा नहीं। अब कोई पॉइंट नहीं है तो आप इस पर लिमिट कैसे निकालोगे, तो इसमें क्या होगा, दिस डजेंट मेक सेंस। अब की बार, अब की बार हम कहेंगे कि this doesn't make sense, make sense क्यों, क्यों कहेंगे हम लोग, since, since b plus is not in domain, is not in domain. तो यहाँ पे अब की बार क्या निकलेगा, सिर्फ अब की बार निकलेगा एल एच एल। और अगर if limit x tending to b minus f x is equal to f of b है, अगर फंक्शनल वैल्यू के बराबर है, then f x is said to be continuous, said to be continuous at x equal to b। ध्यान रखोगे इस चीज़ का, ठीक है, ऐसा नहीं कि गड़बड़ हो जाओ, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे हम लोग कि एंड पॉइंट्स पे आखिर हमारी Continuity जो है वो कैसे डिफाइन होती है। बस यही आपका थ्योरी है, थ्योरी पार्ट हो गया तुम्हारा। एक और रह गया है कंपोजिट फंक्शन के लिए, तो उस पर भी आते हैं हम लोग, ठीक है। पूरे इंटरवल में और किसी एक पॉइंट पे हमने बोला था ना कि दो तरीके के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएँगे, एक तो पूछा जाएगा किसी पॉइंट पे और एक पूछा जाएगा किसी इंटरवल में। तो पॉइंट के लिए तो हमने सीख चुके थे, इंटरवल वाला हम लोग अभी सीख लिए कि इंटरवल में कोई फंक्शन डिफाइन कब होगा, जब उसके हर एक पॉइंट पे हो, उसके बीच के हर एक पॉइंट पे हो। तो वही देखो यहाँ पे है, a real function f is said to be continuous if it continuous at every point in the domain of f.
Suppose f is a function defined on the interval a to b. For f to be continuous, it needs to be continuous at every point, including the endpoints a and b. Continuity of f at a means limit extending to a plus, or b means this one. Observe that this and this do not make sense. As a consequence of this definition, if f is defined only at one point, it is continuous there. It is if it हाँ ठीक है, कुछ चलिए आते हैं कि अब यहाँ पे कह रहा है कि is the function f x equal to modulus of x is a continuous function. अब आपका क्वेश्चन जो है ना, ये पहले भी हम लोग कर चुके हैं। एग्जाम्पल नंबर सेवन में क्या पूछा, f x equal to modulus of x. अब यही क्वेश्चन जो था आपका यहाँ पे भी था, कौन से क्वेश्चन आपका एग्जाम्पल नंबर थ्री। लेकिन देखो यहाँ पे क्या पूछा था कि एक्स इक्वल टू जीरो पे बताओ आप, एक्स इक्वल टू जीरो पे बताओ। और यहाँ पे देखो क्या कह रहा है कि ये पूरा फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। इसका मतलब कि इसके पूरे डोमेन में देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर इस फंक्शन को हम लोग डिफाइन करें एफ एक्स इक्वल टू, तो एक्स होता है कब, जब x greater than equal to zero हो, और माइनस एक्स होता है कब, जब एक्स लेस देन जीरो हो। तो देखो हम क्या करेंगे, जैसे अगर हम एक्स इक्वल टू जीरो यहाँ पे रखते हैं तो एक्स निगेटिव इधर होगा और एक्स पॉजिटिव इधर होगा। निगेटिव के लिए डेफिनेशन कितना है आपका, माइनस एक्स। पॉजिटिव के लिए डेफिनेशन कितना है, एक्स है, और जीरो पे तो आपका जो है वो एक्स ही है हमारे पास, ठीक है, ऐसा कुछ है। तो हम लोग क्या करेंगे कि हम लोग अगर मान लेते हैं कि हमें चेक करना है कहाँ से कहाँ तक इंटरवल देख रखा है, एक तरह से माइनस इन्फिनिटी से लेकर इन्फिनिटी तक पूरे में चेक करना है कि फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है। तो देखो डाउट कहाँ पे होगा हमारा, डाउट कहाँ पे होगा, जहाँ पे कि फंक्शन अपना डेफिनेशन चेंज कर रहा है। किस पे चेंज कर रहा है, जीरो पे। जीरो से पहले और जीरो के बाद क्यों नहीं होगा वो आप देखो, क्योंकि जीरो से पहले जो है ना डेफिनेशन क्या है, एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। जीरो से पहले अगर आप इस फंक्शन को रीडिफाइन करो फिर से, तो हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, माइनस एक्स किसके लिए, फॉर एक्स निगेटिव के लिए, जीरो के लिए तो हमारे पास कितना है, एक्स है, और पॉजिटिव के लिए कितना है हमारे पास, अगेन एक्स है, क्योंकि greater than equal to zero के लिए हमारे पास एक्स है ना। तो ऐसा कुछ डेफिनेशन है आपके पास। तो अगर इफ मान लेते हैं कि कोई सी वैल्यू लिया जो कि निगेटिव है, इफ कोई सी वैल्यू लिया जो कि क्या है हमारा निगेटिव है, तो हम अगर यहाँ से आपसे पूछें कि functional value f of c क्या होगा, एफ ऑफ सी क्या होगा, तो निगेटिव के लिए कितना है आपका, माइनस का एक्स, यानी कितना हो जाएगा आपका, माइनस का सी, माइनस का सी हो जाएगा। और लिमिटिंग वैल्यू क्या हो जाएगा, तो limit x tending to c, limit x tending to c f x निकालोगे तो सी तो सिंस आपका क्या है, निगेटिव है, तो निगेटिव के लिए डेफिनेशन कौन सा होगा, माइनस का एक्स वाला। तो हम इसकी जगह पे क्या रख देंगे, limit x tending to c minus का एक्स, तो एक्स की जगह पे सी रखेंगे तो आपका वैल्यू देखो क्या आ गया, माइनस का सी। तो देखो आप कि फंक्शनल वैल्यू सिंस हम लोग ऐसे कहेंगे कि limit x tending to c F x is equal to क्या है हमारे पास, f of c, functional value के बराबर है। तो सी यानी कि कोई भी निगेटिव वैल्यू के लिए तो फंक्शन कंटिन्यूअस है, कोई भी निगेटिव वैल्यू के लिए तो फंक्शन जो है हमारा वो कंटिन्यूअस है। ये एक पॉइंट हो गया हमारे पास। दूसरे पॉइंट पे आते हैं कि if, uh, c is positive, positive की बात करते हैं तो पॉजिटिव के लिए एफ ऑफ सी का वैल्यू कितना होगा, तो पॉजिटिव के लिए जो एक्चुअली हमारे पास डेफिनेशन पहले लिख लेते हैं, एफ एक्स इक्वल टू कितना है, एक्स है। यहाँ पे कितना था definition, f x equal to minus x. Negative के लिए, निगेटिव के लिए डेफिनेशन हमारे पास माइनस एक्स था, पॉजिटिव के लिए एक्स है, हमने लिख लिया। तो एफ ऑफ सी अगर आपसे पूछा जाए तो क्या बोलोगे आप, सी बोलोगे, ठीक है, कि एफ ऑफ सी जो है वो सी है। ओके, अब यहाँ पे हम लोग लिमिटिंग वैल्यू निकाल लेते हैं कि limit x tending to c f x क्या होगा। तो पॉजिटिव सी के लिए, अब हम लोग जो सी ले रहे हैं वो पॉजिटिव ले रहे हैं, उसके लिए डेफिनेशन क्या है, एक्स है। तो हम ऐसे लिख सकते हैं कि limit x tending to c x, तो यहाँ से वैल्यू कितना आ जाएगा, सी। तो क्या लिमिटिंग वैल्यू और फंक्शनल वैल्यू बराबर है? यहाँ पे भी हम लोग कहेंगे कि limit x tending to c f x जो है हमारे पास वो किसके बराबर है, एफ ऑफ सी के बराबर है, एफ ऑफ सी के बराबर है, हेंस फंक्शन इज कंटिन्यूअस। तो देखो सी से पहले भी कंटिन्यूअस हो गया और सी के बाद भी कंटिन्यूअस हो गया, यहाँ पे भी function is continuous for c less than zero. ये क्या हो गया हमारे पास, function is continuous, hence function is continuous for c greater than zero. तो सी ग्रेटर देन जीरो के लिए हो गया, सी लेस देन जीरो के लिए आप थर्ड वाला केस ले लेते हैं at c equal to zero पे, सी इक्वल टू जीरो पे बात कर लेते हैं। तो सी इक्वल टू जीरो पे फंक्शन का डेफिनेशन क्या है आपका, f x equal to x है, सी इक्वल टू जीरो यानी कि एक्स इक्वल टू जीरो की बात कर रहे हैं हम लोग, ये वाला एक्स की जगह पर हमने सी रखा है। तो अगर यहाँ से आपसे पूछा जाए कि f of, f of c क्या होगा, तो एफ ऑफ सी क्या बोलोगे आप, सी बोलोगे, ठीक है। अब लिमिट पूछा जाए कि limit x tending to c f x क्या होगा, तो अब सी प्लस पे डेफिनेशन तो कुछ और था, सी माइनस पर डेफिनेशन कुछ और था, तो हमें यहाँ पे चेंज करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा किसके लिए, limit x tending to c minus f x और limit x tending to c plus f x, c plus f x, इन दोनों पे ही चेंज करना पड़ेगा। अच्छा, हमारे पास एक्चुअली सी का वैल्यू हमने जीरो लिया है ना, तो ये तो जीरो रख देते हैं, सॉरी। बाकी सबके लिए तो सी हमारे पास सी का कोई वैल्यू हमने नहीं लिया था, वो जनरल सी के लिए बात कर रहे थे। अब की बार सी इक्वल टू जीरो पे हमें चेक करना है, ऐसे सी इक्वल टू जीरो ना करके डायरेक्टली एक्स इक्वल टू जीरो ही कर देते हैं, x equal to zero f x, तो ये आपका हो जाएगा जीरो माइनस और जीरो प्लस। तो जीरो माइनस पे जो डेफिनेशन है आपका limit x tending to zero minus f x का डेफिनेशन कितना था, माइनस का एक्स, वैल्यू कितना आएगा आपका जीरो, और ये कितना हो जाएगा limit x tending to zero plus f x का डेफिनेशन कितना था ये, तो आपका एल एच एल और आर एच एल बराबर आ गया। एक्चुअली ये तो करने की ज़रूरत नहीं थी क्योंकि ये काम हम लोग यहाँ पे कर चुके थे, ये काम हम लोग यहाँ पे कर चुके थे जीरो माइनस और जीरो प्लस पे। जीरो के लिए चेक करना था ना, क्योंकि जीरो माइनस के लिए और जीरो प्लस के लिए तो हमने ऊपर ही चेक कर लिया है ये।
जीरो से बड़े के लिए और जीरो से छोटे के लिए तो हम लोग चेक कर लिए हैं, और जीरो माइनस के लिए यहीं पे कर हो चुका था, बट फिर भी हमने बता दिया यहाँ पे आपको वापस से। तो यहाँ से क्या आ गया हमारे पास, दोनों साइड से जीरो आ रहा है, इसका मतलब कि limit x tending to zero f x जो है वो किसके बराबर है, जीरो के बराबर, और ये किसके बराबर है, एफ ऑफ जीरो के बराबर। यानी कि जिस पे डाउट था, जिस पे डाउट था उस पे भी आपका कंटिन्यूअस हो गया। अब हर बार ना हम लोग ये काम नहीं करेंगे, हर बार हम लोग ये काम नहीं करेंगे, हमने बस आपको यहाँ पे इलेबोरेट करके बता दिया कि हमें आखिर इसके बारे में चिंता करने की क्यों ज़रूरत नहीं है, इससे पहले वाले पे इससे बाद वाले पे चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको हमेशा ही कंटिन्यूअस दिखेगा वो। तो डाउटफुल पॉइंट क्या होगा, जहाँ पे कि फंक्शन अपना क्या करे, डेफिनेशन चेंज करे। तो फंक्शन अपना डेफिनेशन किस पे चेंज कर रहा था, जीरो पे, तो हमें जीरो पे सिर्फ देखने की ज़रूरत थी, बाकी किसी पॉइंट पे देखने की कोई ज़रूरत नहीं थी हमें, ठीक है, क्योंकि वो उससे पहले भी एक पॉलिनोमियल है, जीरो से जीरो से पहले भी एक पॉलिनोमियल है और जीरो के बाद भी एक पॉलिनोमियल है, तो उधर को तो कोई इसको प्रॉब्लम होता नहीं है, ठीक है। चलिए ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर सेवन, वही चीज़ देख रखा है आपका, ठीक है। By example three we know that f is continuous at x equal to zero. अब कोई भी माइनस सी पे हमने चेक किया, निगेटिव सी पे, तो वैल्यू आपका माइनस सी आ जाएगा, ठीक है। और आ, आगे के लिए बात कर रहे हैं, मतलब पॉजिटिव के लिए, तो एफ सी सी होगा और लिमिटिंग वैल्यू भी जो होगा वो आपका उसी के बराबर होगा। Discuss the continuity of the function this one at this. अब देखो यहाँ पे डायरेक्टली हम बता देते हैं कि अब ये क्या है आपका, एक पॉलिनोमियल फंक्शन है। तो पॉलिनोमियल फंक्शन जो है ना वो आपका हमेशा क्या होगा, लिमिटिंग वैल्यू जो होगा वो फंक्शनल वैल्यू के बराबर ही होता है। तो इसमें लिमिटिंग वैल्यू, क्योंकि इसको दिक्कत नहीं है ना, एल एच एल और आर एच एल निकालने की ज़रूरत है ही नहीं, तो एल एच एल और आर एच एल निकालने की ज़रूरत नहीं है, तो डायरेक्टली हम लोग कह सकते हैं कि limit x tending to c this one is equal to c रख देते हैं हम लोग। हमारा जो लिमिटिंग वैल्यू होता है ना, लिमिट एक्स टेंडिंग टू कोई भी सी एफ एक्स, और एफ एक्स अगर आपका पॉलिनोमियल है तो एफ ऑफ सी रख दो डायरेक्टली। अब वो हमारे पास एफ सी के बराबर है, तो फंक्शन क्या हो जाएगा, कंटिन्यूअस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन को ना हम लिमिट चैप्टर में अच्छे से बता चुके हैं, तो आप एक बार उसको देख लेना। ऐसे चलो हम एक बार discuss the continuity of the function. देखो कि ये फंक्शन कंटिन्यूअस है कि नहीं है, x not equal to zero दे के रखा है हमारे पास, x not equal to zero हमारे पास दे के रखा है। चलो यहीं से देख लेते हैं, ठीक है। देखो अब x निगेटिव के लिए देखा जाए, मतलब कि कोई भी एक सी वैल्यू लिया जाए, लेस देन जीरो लिया जाए, क्योंकि दो ही ले सकते हैं, सी लेस देन जीरो और सी ग्रेटर देन जीरो। तो सी जब लेस देन जीरो लोगे तो भी आपका इस डेफिनेशन को आप अगर वापस से लिखना चाहते हो तो कैसे लिख सकते हो, एफ एक्स इक्वल टू ऐसे लिख दोगे, वन बाई एक्स किसके लिए, पॉजिटिव के लिए, और वन बाई एक्स किसके लिए, निगेटिव के लिए, क्योंकि जीरो के लिए मना किया है, क्योंकि जीरो पे यह फंक्शन नॉट डिफाइंड है। तो ये हो गया आपका। तो सी अगर आपका निगेटिव है तो एफ ऑफ सी कितना हो जाएगा, f of c one by c हो जाएगा। और limit x tending to c Limit x tending to c, जहाँ पे सी निगेटिव है, एफ एक्स कितना होगा आपका, एफ एक्स निगेटिव के लिए भी आपका वन बाई एक्स ही है, तो हम लोग ऐसे लिख देंगे limit x tending to c one by c, one by x equal to कितना, वन बाई सी। और सी पॉजिटिव के लिए क्या होगा आपका, अगेन एफ ऑफ सी निकालोगे तो वन बाई सी आएगा। लिमिट एक्स टेंडिंग टू सी निकालोगे तो कितना होगा, वन बाई एक्स, क्योंकि पॉजिटिव के लिए डेफिनेशन आपका यही है, यानी कि वन बाई सी। तो देखो लिमिटिंग वैल्यू फंक्शनल वैल्यू के बराबर है, लिमिटिंग वैल्यू फंक्शनल वैल्यू के बराबर है, पीछे भी आगे भी, मतलब जहाँ पे डिफाइंड है वहाँ पे तो ठीक है, तो इसीलिए फंक्शन है जो है वो कंटिन्यूअस है हमारे पास। ओके, देखो इसके ग्राफ के बारे में हमने वहाँ पे चर्चा की है, तो एक बार आप उसको देख लोगे कि वन बाई एक्स का जो ग्राफ बनता है वो कैसे बनता है, कि वन अपॉन जीरो प्लस जो होता है, वन अपॉन एक बहुत ही छोटा नंबर इज इक्वल टू एक बहुत बड़ा नंबर होता है, यानी कि प्लस इन्फिनिटी को जाता है, और वन अपॉन एक बहुत ही छोटा नंबर इक्वल टू एक बहुत ही बड़ा नंबर लेकिन निगेटिव साइड में, तो माइनस इन्फिनिटी को जाता है। वही चीज़ यहाँ पे देख रखा है आपको, इसके बारे में हमने चर्चा की है वहाँ पे, ठीक है, तो आप एक बार उसको देख लोगे, दिस वन। ओके, चलिए एग्जाम्पल नंबर टेन से हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Okay, thank you.